नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे UPTET result 2019-2020। तो दोस्तों आज आपकी तारीख हो चुकी है 13 फरवरी 2020 की। हम बड़ी अपडेट्स देखने वाले हैं और सबसे पहले बात करेंगे टुडे ब्रेकिंग न्यूज। जी हाँ दोस्तों, आज की बड़ी अपडेट्स क्या निकल कर आ रही है, आइए देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों कल 12 फरवरी 2019, ठीक है, की सुनवाई में दोस्तों आपको अगली सुनवाई की तारीख मिल चुकी है। तो दोस्तों अभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आपकी अगली सुनवाई कब होगी, कितने दिन लगेंगे केस फाइनल होने में। जी हाँ दोस्तों, सभी छात्रों के मन में एक ही सवाल उठ रहा होगा। तो दोस्तों आज एक और बड़ी अपडेट निकल कर आई आप सभी छात्रों के लिए कि जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षक भर्ती का अभी करें इंतजार, इनको मिलेगा मौका। जी हाँ दोस्तों, क्या न्यूज़पेपर के माध्यम से अपडेट्स आई, इसको भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में सुनवाई अब 18 तारीख को होगी, कल भी पूर्ण नहीं हो सकी सुनवाई। जी हाँ दोस्तों, आपके सीनियर छात्र हैं, उनकी सुनवाई भी दोस्तों मामला उनका एक साल से कोर्ट में चल रहा है। तो उनका दोस्तों पेपर पिछले साल आपको बता दें 6 जनवरी 2019 को हुआ था और दोस्तों अभी तक इन छात्रों का रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। जी हाँ दोस्तों, 69,000 पदों पर शिक्षक भर्ती आई थी। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे हजारों शिक्षकों का निरस्त होगा अंतर जिला तबादला, ठीक है ना। बेसिक शिक्षा अधिकारियों ने आवेदनों का सत्यापन किया पूरा। तो दोस्तों ये एक बड़ी अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी ट्रांसफर लेना चाहता है, अगर आपके घर में कोई टीचर है, तो दोस्तों क्या है पूरा मामला उसको देखेंगे। आने वाले समय में आप भी टीचर बनेंगे तो दोस्तों आप लोग भी ये सब गलतियां मत करिएगा। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर दोस्तों अंत तक देखिएगा। अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो के हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और इस वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। तो पहले दोस्तों आपकी क्या अपडेट्स आई है, एडेड जूनियर कॉलेजों में भर्ती का भी करें आपको इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है ना। देखिए, अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए बेरोजगारों को अभी इंतजार करना पड़ेगा। प्रदेश सरकार ने 3 दिसंबर को हुई कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल या जूनियर हाई स्कूल अध्यापकों की भर्ती एवं सेवा की शर्तें नियमावली 1978 में 7वें संशोधन को मंजूरी दी गई थी। भर्ती के लिए लिखित परीक्षा अनिवार्य की गई थी। प्रदेश में 3049 एडेड जूनियर हाई स्कूल हैं। इनमें सृजित शिक्षकों व प्रधानाध्यापकों के लगभग 25,000 पदों में करीब 4,300 पद खाली हैं। इसके लिए परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय प्रयागराज को परीक्षा कराने की जिम्मेदारी दी थी, लेकिन उसके बाद से शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा कराने के संबंध में अब तक कोई आदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी या pnp कार्यालय को नहीं मिला है। सूत्रों के अनुसार सरकार अब नए गठित हो रहे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के जरिए यह भर्ती करवाएगी। तो दोस्तों और किन छात्रों को मौका मिलेगा, चलिए इनको भी जरा पहले देखते हैं हम लोग कि सहायता प्राप्त उच्च प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों व प्रधानाध्यापकों की भर्ती के लिए टीईटी उत्तीर्ण वे अभ्यर्थी पात्र होंगे जो स्नातक में 50% अंक के साथ बीएड उत्तीर्ण होंगे या जो स्नातक के साथ प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में 2 वर्षीय डिप्लोमा, ठीक है दोस्तों, आपके डीएलएड बीटीसी या प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में 4 वर्षीय डिग्री बीएलएड, शिक्षा शास्त्र के साथ 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड या ठीक है दोस्तों बीएससी उत्तीर्ण होंगे।
या जिन्होंने 50% अंकों के साथ बीए, ठीक है दोस्तों, बीएससी उत्तीर्ण करने के साथ एक वर्षीय बीएड विशेष शिक्षा उत्तीर्ण किया हो। तो दोस्तों इतने छात्रों को मौका मिलेगा। अगर आपके दोस्त में, आपके घर में कोई भी इनमें से कोई भी कोर्स कर रखा हो तो दोस्त उनको इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। तो मेन बात हम ये बता दें, इसमें आपके बीएड के छात्रों को भी मौका मिलेगा, उसके बाद दोस्तों आपके डीएलएड के छात्रों को, ठीक है ना, डीएलएड या दोस्तों जिसका नाम बीटीसी है, उन छात्रों को भी मौका दिया जाएगा। तो सही है दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो आपका समझ जाइए कि कंपटीशन जो होगा वो बहुत ही टफ होगा। जब इतने छात्र दोस्तों एक साथ आवेदन करने के योग्य हो जाएंगे, मतलब हर तरह के छात्र, फिर दोस्तों इतना आसान नहीं रहेगा आपको नौकरी पाना। देखिए कितने पद की बात हो रही है, 4300 पदों पर आपकी शिक्षक भर्ती आ सकती है। तो सही है दोस्तों, 4300 पद भी ठीक ठाक होते हैं। अगर दोस्तों सही से देखा जाए तो इसमें कम से कम नहीं तो 5 लाख से अधिक आवेदन होने की उम्मीद रहेगी। तो 5 लाख से अधिक छात्र जब आवेदन करेंगे, उसमें से 4300 पदों पर नौकरी पाना इतना तो आसान होगा नहीं, लेकिन अगर आपकी तैयारी अभी से दोस्तों अच्छी होती रही तो आप डेफिनेटली एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इसके कुछ नियम और शर्तें बता देते हैं। देखिए कल आपका जो UPTET 2019 केस के मामले की सुनवाई दोस्तों कोर्ट नंबर 20 में हुई थी। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे 3659 आप 2020। तो दोस्तों देखिए इसमें आपको अगली तारीख दे दी गई है, कब अगली तारीख सुनवाई होगी, 17/2/2020 को, ठीक है ना। तो इसकी दोस्तों अगली प्रॉपर जो अपडेट्स आएंगी वो 17 फरवरी 2020 से आएंगी। तो उसके बाद दोस्तों हम आपको सारी अपडेट्स देते रहेंगे कि आखिर कोर्ट में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है। देखिए दोस्तों हम क्या बात अभी बता रहे थे आपको कि जो super tet, जी हाँ दोस्तों, जो आपकी ये वैकेंसी आएगी उसमें दो चीज आपके लिए जरूरी है। पहली बात दोस्तों आपका यूपी टेट, ठीक है ना, या stet का दोस्तों आपका नंबर नहीं लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें सिर्फ आप क्वालिफाइड होने चाहिए। पहले दोस्तों बातें हो रही थी कि यूपी टेट और stet में आप जितने नंबर लाएंगे तो उसका 1/4 वाला नियम लागू होगा, लेकिन दोस्तों उम्मीद है कि इस शिक्षक भर्ती में आपका ये नियम लागू नहीं होगा। तो कौन सा नियम लागू होगा दोस्तों, सिंपल सी बात है, जो यूपी टेट या stet को खाली पास कर ले वो एलिजिबल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको super tet का एक पेपर देना पड़ेगा। super tet का पेपर दोस्तों वही 150 प्रश्नों का होगा और सारे क्वेश्चन बहुविकल्पीय होंगे। तो उसकी आप तैयारी प्रॉपर करेंगे तभी आप एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे। देखिए super tet इतना आसान तो होता नहीं, आप सभी छात्रों को समझ में ही आ गया होगा, नाम से भी देखिए सुपर है ये। तो अगर आप इसकी कड़ी मेहनत करेंगे दोस्तों तभी आप नौकरी लेकर जाएंगे। और super tet में जो पासिंग मार्क होती है फिलहाल आज की डेट में, देखिए यूपी टेट की पासिंग मार्क आपकी कितनी है, 82 और 90 नंबर है, ठीक है। 69,000 शिक्षक भर्ती दोस्तों जो मामला भी आपका कोर्ट में चल रहा है उसके लिए सरकार ने जो पासिंग मार्क रखा है 90 और 97। देखिए आपके आरक्षित वर्गों के लिए नंबर लाना होगा 90 नंबर और जनरल कैटेगरी के छात्रों को लाना होगा 97। तो सोचिए दोस्तों कम से कम आपको कुछ ज्यादा ही नंबर लाना पड़ेगा अगर आपको पास करना है super tet की परीक्षा। तो इतना आसान नहीं है। यूपी टेट में आपको पता होगा कि काफी छात्र 82 नंबर लाने में हो सकता है कि उनके 82 नंबर भी ना बन पाए। तो अगर आप एक प्रॉपर अच्छी से तैयारी करेंगे तो दोस्तों डेफिनेटली एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। तो इसमें किसी भी प्रकार की आपको डरने की जरूरत नहीं कि आपके नंबर नहीं बन पाएंगे। जो छात्र मेहनत करते हैं उनके नंबर डेफिनेटली बनते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं 69,000 शिक्षक भर्ती। देखिए 69,000 के अपडेट्स हम आपको इसलिए दे रहे हैं क्योंकि दोस्तों अब आपका यूपी टेट का मामला भी कोर्ट में चल रहा है, तो आप लोग देखिए कि कैसे मामला आपका कोर्ट में चलता है। तो न्यूज़पेपर के माध्यम से जो अपडेट्स उसको देखते हैं। 69,000 शिक्षक भर्ती मामले में सुनवाई अब 18 को होगी। प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में 69,000 सहायक शिक्षकों की भर्ती मामले में राज्य सरकार समेत अन्य अभ्यर्थियों की विशेष अपीलों पर हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ में सुनवाई बुधवार को भी पूरी नहीं हो सकी। अगली सुनवाई 18 फरवरी को होगी। न्यायमूर्ति पंकज कुमार जायसवाल और न्यायमूर्ति करुणेश सिंह पवार की खंडपीठ के समक्ष इन अपीलों पर फाइनल सुनवाई जारी है। इनमें एकल न्यायाधीश के उस फैसले व आदेश को चुनौती दी गई है जिसमें भर्ती परीक्षा में न्यूनतम अर्हता अंक सामान्य वर्ग के लिए 45 और आरक्षित वर्ग के लिए 40% रखे के मतलब निर्देश सरकार को दिए गए थे। तो दोस्तों इसको चैलेंज किया गया फिलहाल। तो देखिए अगर 40-45 का मतलब दोस्तों हम आपको बता दें, जो super tet में जो पिछले बार आपके 68,500 शिक्षक भर्ती में कट ऑफ लगाई गई थी 40-45 दोस्तों ये आपको ये पता क्या है, ये परसेंटेज में है, तो इसका जो नंबर बनता है दोस्तों वो 60 और 67 नंबर बनता है। जी हाँ दोस्तों, 150 में अगर आप 60 नंबर ले आते हैं या 67 नंबर लाते हैं तो दोस्तों इसको आप परीक्षा को पास समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये है पूरा मामला। अब देखने वाली बात होगी कि ये मामला आपका डबल बेंच में चल रहा है 69,000 शिक्षक भर्ती का, और दोस्तों जो यूपी टेट का मामला चल रहा है वो सिंगल बेंच में चल रहा है। तो दोस्तों अभी आपको वेट एंड वॉच करना होगा। तो देखिए अभी आपका कितना समय लग सकता है यूपी टेट केस फाइनल होने, तो दोस्तों कम से कम आपको अभी होली तक का तो इंतजार करना ही पड़ेगा। थोड़ा यह समय देखिए लगता है, अगर मामला दोस्तों कोई भी कोर्ट में जाता है तो वहां पर थोड़ा समय तो देना ही पड़ेगा आपको। ये मत सोचिए कि एक हफ्ते में, 2 दिन में, 3 दिन में आपका केस फाइनल हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। और आपको एक बात और बता दें, अगर कोई इस समय जल्द में शिक्षक भर्ती होती तो दोस्तों हो सकता था कि इस केस को मतलब बहुत ही जल्दी निपटा दिया जाता, लेकिन आपको पता है फिलहाल जल्द में कोई शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है, तो थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों जो ये वैकेंसी आने वाली है इसका भी जो नोटिफिकेशन है अभी तक जारी नहीं किया गया। जब जारी कर दिया जाएगा उसके बाद दोस्तों जो मामला कोर्ट में चल रहा है तो वो हो सकता है उसमें थोड़ी तेजी आए, क्योंकि जज साहब को भी समझना पड़ेगा कि जो छात्र यूपी टेट की परीक्षा पास करेंगे या सीटेट की परीक्षा पास होंगे वही छात्र इन शिक्षक भर्तियों में आवेदन के पात्र होंगे। तो देखने वाली बात होगी दोस्तों। एक और अपडेट जो आज की आपकी बड़ी अपडेट है आप लोगों के लिए, हजारों शिक्षकों का निरस्त होगा अंतर जिला तबादला। देखिए क्या दोस्तों गलतियां हुई। सबसे बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालय के हजारों शिक्षकों का अंतर जिला तबादले के पहले चरण में बाहर हो जाएंगे। यह वे शिक्षक है जिन्होंने तबादले की पात्रता न होते हुए भी आवेदन किया था। जी हाँ दोस्तों, बेसिक शिक्षा अधिकारियों ने आवेदनों का सत्यापन का कार्य पूरा कर लिया है। अब वेबसाइट पर निरस्त आवेदनों की संख्या सामने आएगी। परिषदीय स्कूलों के शिक्षकों के अंतर जिला तबादले की प्रक्रिया दिसंबर माह से चल रही है। शिक्षकों ने आवेदनों में किस तरह के से मतलब गड़बड़ियां की है, इसका संकेत पंजीकरण और आवेदन की संख्या में आए ठीक है फासले से ही मिल चुका है। ज्ञात हो कि तबादले के लिए 1,04,317 शिक्षकों ने पंजीकरण कराया, वही अंतिम रूप से आवेदन 270,838 ने ही किया। करीब 30,000 से अधिक शिक्षकों ने गलत विवरण से पंजीकरण करा लिया या फिर कई बार पंजीकरण करा लिया, जबकि इसकी जरूरत ही नहीं थी। परिषद ने शिक्षकों को आवेदन में संशोधन तक का मौका मुहैया कराया है। ऐसे में पंजीकरण व अंतिम आवेदन का आंकड़ा करीब होना चाहिए था। जनवरी माह के अंतिम सप्ताह से आवेदनों का जिला स्तर पर सत्यापन का कार्य बेसिक शिक्षा अधिकारी कर रहे थे। इसकी अंतिम तारीख पहले 5 फरवरी थी। जिन जिलों में अधिक आवेदन थे वहां के कई बीएसए ने सत्यापन की तारीख बढ़ाने की मांग की। परिषद सचिव ने सत्यापन का कार्य बुधवार तक पूरा करने का निर्देश दिया था। यह काम पूरा हो गया है। अब निरस्त आवेदनों की सूची का प्रकाशन होगा। इसे बीएसए कार्यालय और परिषद मुख्यालय भी चस्पा किया जाएगा। शासनादेश में आवेदन निरस्त करने का कारण भी स्पष्ट करने को कहा गया है। सचिव का निर्देश सिफारिश ना करे। परिषद सचिव रूबी सिंह ने तबादलों के लिए हो रही सिफारिशों पर कार्यालय पर नोटिस जारी किए। वहां इसके लिए शिक्षक व उनके करीबी संपर्क ना करें। तबादले शासनादेश के अनुरूप ही होंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी पूरी अपडेट्स। तो अगर आपके घर में कोई भी जैसे नहीं होता है कि ट्रांसफर के लिए अप्लाई किया हो तो दोस्तों उन तक ये वीडियो पहुंचा दीजिएगा कि जिन्होंने गलती की है तो उनके आवेदन निरस्त हो सकते हैं। तो दोस्तों चलिए ठीक है, और भी अपडेट्स के साथ हम लोग फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। और दोस्तों आपके लिए यूपीटेट की रोज रोज की अपडेट्स आती रहेंगी, तो आप लोग परेशान मत होइए। जिन छात्रों के नंबर 1, 2, 3, 4 या 5 नंबर तक दोस्तों अगर आप फेल होते हैं तो भी आपके पास एक उम्मीद है। मामला दोस्तों आपका हाई कोर्ट में चल रहा है। जब दोस्तों मामला फाइनल होगा तो उम्मीद करेंगे दोस्तों कुछ नंबर आपके बढ़ेंगे। ये नहीं दोस्तों कि हो सकता है कि 5 नंबर बढ़ जाए, 10 नंबर बढ़ जाए, ऐसा हम नहीं कहेंगे। लेकिन दोस्तों जितने पर साक्ष्य उपलब्ध होते हैं उसको हाई कोर्ट के द्वारा उस नंबर को बढ़ा दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस पर आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहिए, वेट एंड वॉच करते रहना दोस्तों। और अगली अपडेट्स तक के लिए हमारे साथ आप बने रहिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, जिससे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि आपके हर एक दोस्त तक प्रॉपर अपडेट्स रोज रोज की पहुंचती रहे। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड और सभी छात्रों को have a nice day या गुड डे।